ऐसे तो Makar Sankranti पर अक्सर हम तिल के लड्डू बनाते हैं, लेकिन आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मार्केट में मिलने वाले सेम टेक्सचर और टेस्ट की तिल और मूंगफली की चिक्की। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है और मुंह में जाते ही घुल जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। उसके पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उसके बगल में छोटा सा बेल आइकन है उसको ज़रूर हिट कर दीजिए। तो इस बेहद टेस्टी चिक्की बनाने के लिए हमें लेना है आधा cup सफ़ेद तिल, आधा cup मूंगफली। जितना सफ़ेद तिल लेंगे उसी की सेम क्वांटिटी में हमें मूंगफली भी लेना है। एक चौथाई cup बादाम। आप चाहे तो यहाँ पे बादाम को स्किप कर सकते हैं और इसकी जगह पे काजू का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक cup गुड़। जितना हम तिल और मूंगफली लेंगे उसकी डबल क्वांटिटी में हमें यहाँ पे गुड़ लेना। जैसे आधा cup यहाँ पे मैंने तिल लिया है तो एक cup गुड़ का इस्तेमाल करेंगे। इसके टेस्ट को और एनहांस करने के लिए इसमें डालेंगे इलायची और तीन बड़े चम्मच Desi Ghee. यहाँ पे हम Desi Ghee का ही इस्तेमाल करेंगे। तो ये है वो Ingredients जिनसे कि हम ये टेस्टी चिक्की बनाएंगे। नेक्स्ट एक पैन में ड्राई रोस्ट कर लेंगे तिल। तिल को हम करीबन सिर्फ एक मिनट के लिए ही रोस्ट करेंगे, इसे ज़्यादा रोस्ट नहीं करेंगे। अगर तिल को ज़्यादा रोस्ट कर देंगे तो इसमें कड़वाहट आ जाती है और इसका टेस्ट भी चेंज हो जाता है। तो जब तिल इस तरीके से चटकने लगेंगे हम गैस की फ्लेम कर देंगे बंद और इसको निकाल के रख देंगे साइड में। फिर सेम पैन में ले लेंगे मूंगफली और इसे भी ड्राई रोस्ट कर लेंगे। इसे ड्राई रोस्ट करने में करीबन तीन से चार मिनट लगेंगे, क्योंकि इसे हमें तब तक ड्राई रोस्ट करना है जब तक कि मूंगफली ऊपर से छिलके छोड़ने ना लगे और इसका जो कलर है वो भी अलग सा हो जाएगा। तो बस जब इस तरीके से मूंगफली छिलके छोड़ देगी हम गैस की फ्लेम कर देंगे बंद और इसको भी रख देंगे साइड में। नेक्स्ट सेम पैन में हमें लेना है बादाम और इसे भी ड्राई रोस्ट कर लेंगे। आप अगर बादाम की जगह पे काजू का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसे भी इसी तरीके से ड्राई रोस्ट कर लीजिएगा। इन दोनों को हमने इसलिए अलग-अलग ड्राई रोस्ट किया है क्योंकि मूंगफली का छिलका हमें हटाना है और बादाम ऐसे ही हमें पीस लेना है। तो बस अब बादाम भी हो चुके हैं, इन्हें रख देंगे साइड में। और आपको मैं एक टिप बताती हूँ किस तरीके से मूंगफली के छिलके हम जल्दी हटा सकते हैं। तो इस तरीके के जो कवर वाला बॉक्स आते हैं ना, बस उसमें डाल देंगे मूंगफली और उसको इस तरीके से शेक करते हुए बहुत आसानी से इसके छिलके उतार देंगे। तो अब आप देख सकते हैं इसके छिलके कितने अच्छे से उतर गए हैं सारी मूंगफली के। तो बस इन्हें अब हम इसमें से निकाल लेंगे और नेक्स्ट हम इसको दूसरे एक किसी बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप देख सकते हैं ना मूंगफली के छिलके कितने अच्छे से हट गए हैं। तो बस अब एक लेंगे ब्लेंडिंग जार और उसमें डाल देंगे तिल। तिल पीसने के पहले थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि तिल अच्छे से ठंडे हो चुके हों। अगर गरम तिल को पीसेंगे ना तो वो तेल छोड़ देंगे।
इसको ट्रांसफ़र करेंगे एक दूसरे बोल में और सेम जार में हम ले लेंगे मूंगफली, बादाम और इलायची और इन्हें भी हम पीस लेंगे। इसका जो पाउडर बनेगा उसका थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि हमें महीन पाउडर नहीं चाहिए, हल्का सा दरदरा चाहिए इस तरीके का पाउडर। अगर हम महीन पाउडर इसका बना देंगे ना तो इसका टेक्सचर और टेस्ट दोनों में ही फ़र्क आ जाएगा। बस अब इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये जितना भी हमारा सारा मिक्सचर है ना, इसको मिक्स करने के बाद में रख देंगे साइड में। और नेक्स्ट हमें लेना है एक कोई गहरा बर्तन और उसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच Desi Ghee और इसको अच्छे से बर्तन में स्प्रेड कर देंगे। इस टाइम पे गैस का फ्लेम मीडियम रखना है और उसमें डाल देंगे गुड़। गुड़ को अगर हम इस तरीके से कद्दूकस करके या ऐसे महीन से काट करके हम गुड़ डालेंगे ना ऐसे घी में, तो घी बहुत जल्दी ये जो गुड़ है ना वो अब्जॉर्ब भी कर लेता है और मेल्ट भी गुड़ बहुत जल्दी हो जाता है, लगता भी नहीं है कढ़ाई में। इस टाइम पे थोड़ा सा ध्यान ये देना है कि गुड़ को हमें तब तक पकाना है जब तक कि ये सारा घी अब्जॉर्ब ना कर ले और ये क्वांटिटी में भी आप देखेंगे कि ये ज़्यादा लगने लगेगा। तो बस जब इस तरीके से गुड़ हो जाएगा हम गैस की फ्लेम कर देंगे बंद और ये सारा मिक्सचर इसमें डाल देंगे। इसको पकाने के समय याद रखिएगा, अगर गुड़ ओवर कुक हो गया ना तो ये जो चिक्की हम बनाएंगे ये टाइट हो जाएगी। तो बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरीके का ये एक मिक्सचर तैयार हो जाएगा। बस अब इसे हम एक ग्रीस्ड प्लेट में डाल देंगे सारा मिक्सचर। आप चाहें तो आपके पास जो बर्फ़ी वाली ट्रे होती है ना, तो बस उसे भी Desi Ghee से ग्रीस कर लेंगे और उसके ऊपर भी हम इसे डाल सकते हैं। अब इसे चारों तरफ से अच्छे से स्प्रेड करेंगे, इवनली हमें इसे चारों तरफ से इसे दबा लेना। आप चाहें तो इस जगह पे कटोरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे ठंडा होने के लिए 10 मिनट साइड में रखेंगे, उसके बाद इसमें कट लगाएंगे। इसका शेप आप अपने अकॉर्डिंग चेंज भी कर सकते हैं, जैसा आपको शेप पसंद हो आप उस शेप में इस चिक्की को काट सकते हैं। तो बस ये हमारी मार्केट स्टाइल की चिक्की तैयार है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching.